प्रदेश के मंडी जिला के पधर में बुधवार रात हुए भीषण सड़क हादसे में दो युवकों की जिंदा जलकर मौत हो गई है, जबकि एक अन्य युवक गंभीर रूप से घायल हुआ है, जिसे जोनल अस्पताल मंडी रेफर कर दिया गया है। जानकारी के अनुसार पधर जोगेंद्रनगर वाया नौहली सड़क मार्ग पर दमेला के समीप कार अनियंत्रित होकर खाई में लुढ़क गई और कार में ब्लास्ट होने के साथ उसमें आग लग गई, जिसमें कार सवार दो युवक जिंदा जल गए, जबकि तीसरा युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। घायल युवक को राहगीरों ने समय रहते कार से निकाल 108 एंबुलेंस की मदद से तुरंत अस्पताल पहुंचाया। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार हादसा रात करीब साढ़े ग्यारह बजे पेश आया। हादसे की सूचना मिलते ही पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। वहीं कार में आग लगने से जिंदा जले दोनों युवकों के कंकाल मात्र शेष बचे, जिन्हें पुलिस ने कब्जे में ले लिया है। मृतकों की पहचान 28 वर्षीय भुवन सिंह, 28 वर्षीय सुनील कुमार निवासी सजेहट डाकघर नौहली तहसील पधर जिला मंडी हिमाचल प्रदेश के रूप में हुई है, जबकि 27 वर्षीय घायल पदम सिंह पुत्र दौलत राम गांव भराडू पंचायत नौहली का रहने वाला है। डॉट वहीं मामले की पुष्टि करते हुए एएसपी सागर चंद्र ने कहा कि दोनों युवक शाम को लेंटर डालने के बाद अपने घर वापस आ रहे थे, लेकिन रास्ते में कार अनियंत्रित होकर खाई में जा गिरी, जिसमें एक युवक कार से बाहर जा गिरा और दो अंदर बचे युवक जल गए और घायल युवक जोनल अस्पताल मंडी उपचाराधीन है। उन्होंने कहा कि मामले की गहनता से पुलिस जांच कर रही है।
ये थे अल्टो के टेन में सवार थे। एक्चुअली ये लोग लेंटर डालने आए थे पद्धर में और करीब रात को 11 बजे ये अपने गाँव उधर नौली क्षेत्र के लिए जा रहे थे। तो रास्ते में ये दमेला गाँव के पास जो है इनकी गाड़ी जो है वो ड्राइवर चूनी लाल इसे चला रहा था और ये गाड़ी नीचे लुढ़क गई है। लुढ़कने लुढ़कते हुए जो इसमें एक पदम सिंह है वो गाड़ी से बाहर आ गया, लेकिन भवान सिंह और चूनीलाल जो हैं वो गाड़ी में फंसे रहे। उसके बाद गाड़ी जब नीचे द्वारा टकराई है पत्थर से, वहाँ गाड़ी ने आग पकड़ ली और उसमें ये दोनों चूनीलाल और भवान सिंह की जो है वो जलने से मौत हो गई। एक्चुअली जब ये पदम सिंह गिर गया था रास्ते में तो ये गाड़ी के पीछे दौड़ा और इसने आग लगने के बाद जो है उनको बचाने की कोशिश की है, तो भवान सिंह को इसने गाड़ी से निकाल लिया था, आ, लेकिन वो इतना जल चुका था कि उसकी भी मौके पर मौत हो गई। तो पदम सिंह भी घायल है काफ़ी, इसको जेड जेड एच मंडी में जो है एडमिट करवाया गया है और बाकी चूनीलाल और भगवान सिंह का जो पोस्टमार्टम करवाया जा रहा है।
बाकी डिटेल जो है बाकी जांच की जा रही है।
सर हाँ कुछ कारण पता चला अभी तक?
इसकी अभी जांच की जा रही है। प्राइमा फेसाई यही पाया जा रहा है कि चूनीलाल से गाड़ी जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो गई और पहले एक पत्थर से टकराई है, उसके बाद दोबारा जो है वो टकराने के बाद आउट ऑफ कंट्रोल हुई है, उसके बाद नीचे चली गई है गाड़ी।
सर कितनी गहरी?
इसकी डिटेल अभी ली जा रही है।